Hello people, hi, good morning, बहुत बहुत स्वागत आप सभी का, very warm welcome. This is 25th of October and I welcome you all onto this channel SSC lab. बढ़िया से, प्यारे से, सुंदर से Current Affairs के लिए, जानने के लिए देश दुनिया में क्या हुआ, कैसे हुआ, क्यों हुआ, ये सब हम आपको बताएंगे यहां पर। आइए शुरू करते हैं। देखिए, तो पहली चीज हमारे पास क्या आ रही है, पहली चीज आ रही है आपके नोट्स की लोकेशन। तो आपके नोट्स कहां मिलेंगे? यहां पर। This is my Telegram channel, यहां पर आपको नोट्स मिलेंगे, ठीक है। और इसी के साथ आपने दिवाली धमाका ऑफर्स भी देख लिए होंगे। कल रात से, कल शाम को ही वीडियो आया था जिसमें दिवाली ऑफर्स के बारे में चार सारे दिवाली ऑफर्स हमारे एक्टिवेट हो गए हैं। तो आप सब लोग दिवाली ऑफर्स का भी लाभ उठा सकते हैं। वो आप उस वीडियो को चेकआउट कर लीजिए, आपको दिख जाएंगे, ठीक है। या आप वेबसाइट विजिट कर लीजिए lab.live, या अपनी एप्लीकेशन पर देख लीजिए, वहां भी मिल जाएंगे, ठीक है। आइए तो शुरू करते हैं। हमारे पास में देखिएगा, अभी हाल ही में क्या हुआ, आईएमएफ ने क्या किया है, आईएमएफ ने बोला है कि देखिए भाई, हम भारत का ना जीडीपी का हम एक एस्टिमेट कर रहे हैं, और उन्होंने बोला है कि 7% के दर से भारत की जीडीपी जो है ये बढ़ती रहेगी। आईएमएफ की बात करें तो आईएमएफ की स्थापना कब हुई थी? देखिए, वर्ल्ड बैंक दो ऐसे बैंक्स थे, मतलब दो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, एक है वर्ल्ड बैंक और दूसरा है आईएमएफ। इन दोनों की ही स्थापना हुई है 1944 में, 1944 में इसकी स्थापना हुई है। इनके अगर हेड की बात करें तो वर्ल्ड बैंक में हेड होते हैं प्रेसिडेंट। प्रेसिडेंट का नाम है अजय बांगा। इनके प्रेसिडेंट का नाम क्या आता है? This is Ajay Banga. और अगर मैं आईएमएफ की बात करूं तो यहां पे जो एमडी है, मैनेजिंग डायरेक्टर जिनका नाम है, इनको कहते हैं क्रिस्टलिना जॉर्जीवा। इनको कहते हैं क्रिस्टलिना जॉर्जीवा। ये आ जाता है यहां पर उत्तर, ये हो गया, ठीक है। तो ये आ जाता है हमारे पास Ajay Banga and Kristalina Georgieva, IMF और वर्ल्ड बैंक के अध्यक्ष का नाम आ जाता है। फिर देखिएगा, अच्छा फिर आते हैं, अरे वाह, आईएमएफ की स्थापना कब हुई है? ये तो हमें पता है आईएमएफ की स्थापना कब होगी, 1944 में आईएमएफ की स्थापना हुई है। और आगे बढ़ते हैं, इनको ब्रेटन वुड्स ट्विंस भी बोला जाता है, इन दोनों को ही, आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक को। फिर आते हैं, आ, कौन सी कंट्री जो है वो अभी देखिए पूरा है एडीबी की मेंबरशिप अभी किसी ने हासिल करी है। कहानी क्या है दोस्त, इजराइल ने अभी एशियन डेवलपमेंट बैंक की मेंबरशिप हासिल करी है। एडीबी की स्थापना की बात करें तो 1966 में इसकी स्थापना हुई थी और इसकी स्थापना कहां पर है, हेडक्वार्टर्स कहां पर है, इसके हेडक्वार्टर्स जो है ये मनीला फिलीपींस में है। ये मनीला फिलीपींस में इसके हेडक्वार्टर्स होते हैं। किसके? एशियन डेवलपमेंट बैंक के। कहां पर है ये? ये आ जाता है आपका, इजराइल ने अभी अभी इसकी मेंबरशिप ली है। इजराइल अब इसका सिक्सटी नाइन्थ मेंबर बन गया है। साथ ही देखिए, एशियन डेवलपमेंट बैंक में normally south east, south Asian countries, south east Asian countries, ये सब मेंबर्स हैं, लेकिन ट्वेंटियथ मेंबर बन गया है इजराइल, ऐसा जो कि नॉन रीजनल मेंबर है, मतलब वो इस एरिया को तो बिलोंग नहीं करता, राइट, वो south Asia, south east Asia को तो बिलोंग नहीं करता है, बट फिर भी इसका मेंबर नॉन रीजनल मतलब इस एरिया का जो नहीं है वो 20 नंबर का है और सिक्सटी नाइन्थ ओवरऑल बन गया। वैसे आपसे ओवरऑल ही बने पूछेगा या पूछेगा टोटल मेंबर बताओ कितने हैं, ऐसे पूछेगा, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला आता है हेडक्वार्टर्स ऑफ एडीबी कहां है? अरे वाह भाई, ये तो हमें पता है, कैसे याद करेंगे? Asian man in Philippines, Asian से ADB Asian development bank, man से मनीला, फिलीपींस, फिलीपींस हो गया, तो ये आ गया मनीला हो गया। फिर देखिएगा अभी हाल ही में क्या हुआ, पाकिस्तान ने और भारत ने क्या किया, करतारपुर साहिब कॉरिडोर का एक्सटेंशन लिया है। तो ये जो डील थी करतारपुर साहिब कॉरिडोर, आप जानते हैं भारत में पंजाब से लेकर के जहां डेरा बाबा नानक है पंजाब में, वहां से लेकर के इसको एक आ, करतारपुर साहिब, ये दरबार साहिब गुरुद्वारा है करतारपुर पाकिस्तान में, यहां पर गुरु नानक देव जी जो संस्थापक थे सिखिज्म के, उन्होंने अपनी आखिरी सांसें ली थी और फिर वहां से स्वर्ग की ओर उन्होंने प्रस्थान किया था। तो ये जो स्थान है ये बहुत ही पवित्र स्थान है, पावन स्थान है। तो यहां पर जाने के लिए सन 2019 में पाकिस्तान सरकार मान गई थी कि ठीक है, आपके वहां जो भी श्रद्धालु आना चाहे उनको वीजा की आवश्यकता नहीं है, सिर्फ परमिट के आधार पर हो जाएगा। लेकिन ये अब पांच साल के लिए ही वैलिड किया गया था 2019 में। तो 2024 में ये पांच साल का जो परमिट था ये खत्म हो रहा था, इसको पांच साल के लिए और रिन्यू कर दिया गया है। तो क्या आ गया, ये दो तक अब रिन्यू हो गया है। कौन से नदी के पास पड़ता है, ये आपका एक छोटा सा होमवर्क है कि ये जो कॉरिडोर है वो किस नदी के पास पड़ता है, ये आप बताएंगे। आगे बढ़ते हैं, करतारपुर साहिब गुरुद्वारा कहां पर है, ये आपका आता है लाहौर, इस्लामाबाद, पेशावर या फिर नरोवल। नरोवल जगह है पंजाब प्रांत, पाकिस्तान साइड वाला, वहां पर। फिर आगे आते हैं प्रवासी परिचय 2024 कौन चला रहा है। देखिए प्रवासी परिचय क्या है, ये सऊदी अरेबिया के रियाद में जो भारत की एम्बेसी है वो इसको चला रही है कि इस बार ये थीम क्या है कि क्लासिकल लैंग्वेजेस ऑफ इंडिया, माने इसका यह है कि इंडिया का जो कल्चर है वो सऊदी अरेबिया के लोगों के बीच में थोड़ा पॉपुलराइज करना कि देखिए हमारा कल्चर कैसा हो पाए, हम लोग क्या क्या करते हैं। तो इसके लिए उन्होंने क्लासिकल लैंग्वेजेस ऑफ इंडिया इस बार का थीम रखा है। और आप जानते हैं हाल ही में हमने क्लासिकल लैंग्वेजेस भी अपनी क्या करी थी, हाल ही में हमने पांच नई भाषाएं जोड़ करके अपनी क्लासिकल लैंग्वेजेस को कुल मिला के ग्यारह बना दिया था। अब आप यहां से हमको बताएंगे, इसका आंसर तो चलिए सऊदी हो गया, आप बताइएगा कि बताइए क्लासिकल लैंग्वेजेस की अगर हम बात करें तो कुल मिलाकर के कितनी क्लासिकल लैंग्वेजेस हैं और पहली क्लासिकल लैंग्वेज कौन है, संस्कृत है या तमिल है, और जो भी है उसको पहली बार कब क्लासिकल लैंग्वेज का दर्जा दिया गया। ठीक है, आइए फिर देखते हैं कौन सी शहर में second edition of Chanakya defence dialogues हो रहा है। देखो ये क्या होता है, ये आर्मी का, इंडियन आर्मी का एक सेमिनार है जिसमें भारत भर से वो जो पुराने पुराने वेटरन आर्मी के लोग होते हैं, जो काफी सीनियर ऑफिसर्स होते हैं जो अब रिटायर हो गए होते हैं, या डिफेंस एक्सपर्ट्स होते हैं जो अब रिटायर हो गए होते हैं, जिन्होंने रक्षा मंत्रालय में काम किया है या बाहर बाहर फॉरेन में पोस्टेड रहे हैं और बहुत अच्छी पैनी नजर है उनकी रक्षा मामलों पर, उनको इन्वाइट करते हैं, उनसे पूछते हैं जो आज हमारे डिफेंस के चैलेंजेस हैं हम उनसे कैसे निपट सकते हैं, क्या क्या कर सकते हैं। तो यानी कि बेसिकली ये जो चाणक्य डिफेंस डायलॉग्स है ये कोशिश है पुराना सीनियर ब्रेन लेने की, पुराने सीनियर ब्रेन को उनसे एडवाइस लेने की ये कोशिश की, जो आज जो सीनियर लेवल पे जो पोजीशंस पे लोग बैठे हुए हैं उनको अपने से भी ज्यादा सीनियर लोगों की एडवाइस मिल पाए। तो इसके लिए करते हैं चाइना, ये चाणक्य डिफेंस डायलॉग्स, राइट। कहां पर हो रहा है? मानिक शॉ सेंटर दिल्ली में हो रहा है ये ये सेकंड एडिशन है। यहां पर चीफ गेस्ट थे राजनाथ सिंह साहब, जो हमारे डिफेंस मिनिस्टर हैं। आइएगा आगे बढ़ते हैं, फिर देखेंगे चीफ, पहले चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कौन थे? पहले चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का नाम था जनरल के एम करियप्पा, ये आ जाएगा। इसके बाद में चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ कौन थे पहले? ये आ जाएंगे general Bipin Rawat, late general Bipin Rawat. इसके बाद अगर हम बात करेंगे कि इस समय आर्मी चीफ कौन है, ये आ जाएंगे लेफ्टिनेंट जनरल उपेंद्र द्विवेदी। फिर हम बात करेंगे अगर कि इस समय अगर हम, ये तो हमने देख लिया, अब अगर हम अभी की बात करें कि लेफ्टिनेंट जनरल उपेंद्र द्विवेदी तो चलिए हो गए। फिर अगर हम बात करें इस समय नेवी का चीफ कौन है, तो ये आ जाएंगे दिनेश कुमार त्रिपाठी साहब, डीकेटी बोलते हैं जिनको। एंड देन वायुसेना के चीफ कौन है, ये आप हमें बताएंगे, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पे देख रहे हैं कौन सी कंट्री कंट्री ऑफ फोकस रहेगी 55th international film festival of India में। देखिए अभी क्या हो रहा है, इफी सेलिब्रेट किया जा रहा है। इफी क्या होता है? International film festival of India. तो ये हर बार गोवा में ही करते हैं। इसको कौन सी मिनिस्ट्री करती है? Ministry of information and broadcasting. तो ये इसको करती है और हर साल इसमें एक, इसमें होता क्या है, अलग अलग कंट्रीज यहां आती हैं और अपने वहां की जो पारंपरिक मूवीज होती हैं, कंटेम्प्रेरी मूवीज होती हैं, जो कॉमर्शियल सिनेमा नहीं, पैसे कमाने के लिए नहीं बनाई जाती है, जो मूवी को और एक्सप्लोर करने के लिए बनाई जाती है। तो उसमें ऐसा ये शू शा तार फार मार, मतलब मारा और तीन चार दीवारें तोड़ते हुए गिर गए, ये सब नहीं होता। प्रैक्टिकलिटी के ऊपर वो मूवीज बनती हैं, तो वो मूवीज पैसा नहीं कमा पाती हैं, लेकिन उनमें बहुत बढ़िया कल्चर और बहुत बढ़िया हर आर्ट बहुत अच्छी दिखती है उसमें। तो उसको यहां पर अलग अलग कंट्रीज आकर के वो अपनी मूवीज स्क्रीन करती हैं। यहां पर हर बार इसमें एक कंट्री ऑफ फोकस रखा जाता है और इस बार की जो कंट्री ऑफ फोकस है वो ऑस्ट्रेलिया है, तो ये आ जाएगा। आगे आते हैं, फिर देखिएगा नेपाल की उर्मिला चौधरी, इनको कौन सा अवार्ड दिया जा रहा है। देखिए नेपाल की उर्मिला चौधरी ये एक बहुत बड़ी समाज सेविका हैं। ये पहले स्लेव हुआ करती थी, जो चंगुल से भाग के, मतलब जो एक जिस परिवार में इनको स्लेव की तरीके से रखा जाता था वहां से भाग करके इन्होंने एनजीओ से मिली और फिर एनजीओ की सहायता से नेपाल में जितनी भी लड़कियां होती थी उन सबको उस सिस्टम से, जो स्लेवरी सिस्टम होता है, उससे इन्होंने निकलवाया। तो इसीलिए इनको global anti racism championship award मिला है। एंटी रेसिज्म इसलिए क्योंकि जितनी भी लड़कियां नेपाल में स्लेव होती थी वो एक पर्टिकुलर कम्युनिटी, थारू कम्युनिटी की हुआ करती थी। तो थारू कम्युनिटी का फिक्स होता है कि जो भी थारू कम्युनिटी में पैदा होगा नेपाल में, उसको, उसकी लड़की को स्लेव बनना पड़ेगा, पढ़ने लिखने का उसका कोई अधिकार नहीं होता था। और ये लीगल सिस्टम था नेपाल में, जो इन्हीं इन्हीं की बदौलत सन 2013 में नेपाल में इस सिस्टम को इलीगल करा गया। इसको कमलारी सिस्टम बोलते थे इसको। अब 2013 में सरकार ने इसको इलीगल करार दिया, वो इनकी वजह से, इन्होंने इतनी ज्यादा मेहनत करी। तो ये यूएस में दिया जा रहा है अवार्ड, ये global anti racism championship award. आगे बढ़ते हैं, दारा सिंह खुराना, ये कौन है? दारा सिंह खुराना एक इंडियन मॉडल टर्न एक्टर है और इन्होंने मेंटल हेल्थ को लेकर के बहुत बड़े बड़े सेमिनार करे हैं अपनी, क्योंकि ये फेमस तो थे ही, मॉडल हैं, एक्टर हैं, तो ये फेमस थे। तो इन्होंने जहां जहां जाते थे अपनी पोजीशन का फायदा उठा करके इन्होंने क्या किया, जितना ज्यादा मेंटल हेल्थ को लेकर के अवेयरनेस कर सकते थे कि भाई मेंटल हेल्थ भी उतनी ही जरूरी है जितनी बड़ी, जितनी ज्यादा जरूरी फिजिकल हेल्थ है। तो इसके लिए इन्होंने बहुत पूरे ग्लोबल लेवल पे इन्होंने कैंपेन्स करे हैं और साथ ही ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने भी इनको as a keynote speaker, chief speaker के तौर पर इनवाइट किया था अपने सबसे बड़े डिबेटिंग प्लेटफॉर्म के ऊपर, ऑक्सफोर्ड डिबेट क्लब में। और इसीलिए इनको यूनाइटेड किंगडम ने अवार्ड दिया है। अवार्ड आ रहा है इनका Mahatma Gandhi leadership award, United Kingdom ये अवार्ड दे रहा है ग्लोबल चेंज या आपका Commonwealth global change maker category में, Commonwealth change maker of the year category में इनको दिया जा रहा है महात्मा गांधी लीडरशिप अवार्ड दारा सिंह खुराना को। नाम से सुनने में लगता है बड़े बूढ़े से व्यक्ति होंगे, लेकिन है बहुत बढ़िया सुंदर से स्मार्ट से आदमी है ये, बहुत ये एक मॉडल है। आइए आगे बढ़ते हैं। किसको अपॉइंट करा गया है नया चेयरमैन ऑफ एसएससी? हाँ सही सुना आपने, एसएससी के चेयरमैन बदल रहे हैं। तो पहले जो थे राकेश रंजन साहब थे, ये 1992 बैच के आईएएस अफसर थे और बहुत अच्छा काम भी कर रहे थे, लेकिन इन्होंने वीआरएस डाल दिया है, बोला है कि भाई देखिए ऐसा है, अब हम काम नहीं करेंगे, इकतीस दिसंबर हमारा वीआरएस माना जाए, मतलब हम रिटायर हो जाएंगे इस दिन। तो अब इनके बाद कौन आ रहे हैं? एस गोपाल स्वामी आ रहे हैं, नए चेयरमैन है एस गोपालकृष्णन, ये नए चेयरमैन बनेंगे एसएससी के अब। और ये भी काफी अच्छे हैं, आईआईएम बैंगलोर से इन्होंने एमबीए किया हुआ है, साथ ही इन्होंने ये प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस में ये काम कर चुके हैं, तो काफी बढ़िया बैकग्राउंड इनका भी है। 1993 बैच के आईएएस अफसर है ये एस गोपालकृष्णन। आइए आगे बढ़ते हैं। नेशनल यूनाइटेड नेशंस का डे कब होता है? तो यूनाइटेड नेशंस डे सेलिब्रेट होता है हर साल 24 जनवरी को, सॉरी 24 अक्टूबर को, क्योंकि 24 ऑफ अक्टूबर 1945 में यूनाइटेड नेशंस की स्थापना हुई थी। और ये स्थापना इसलिए करी गई थी ताकि वर्ल्ड वॉर के बाद दोबारा कोई भी इतना भीषण, इतना बड़ा युद्ध कभी ना होने पाए जितना बड़ा ये वर्ल्ड वॉर था, इसके लिए इसकी स्थापना करी गई थी। तो हर साल 24 अक्टूबर को हम लोग यूनाइटेड नेशंस डे सेलिब्रेट करते हैं। फिर देखिए कितने मेंबर्स हैं इस समय यूनाइटेड नेशंस में, अभी 193 मेंबर्स हैं, 49 मेंबर्स से इसकी शुरुआत हुई थी। फिर देखते हैं headquarters United Nation secretary general, United Nation secretary general कहां पर है, मतलब बेसिकली यूनाइटेड नेशंस का सेक्रेटेरिएट कहां पर है, इट्स इन न्यूयॉर्क में इसका हेडक्वार्टर्स है। फिर देखेंगे यूनिसेफ की फुल फॉर्म क्या है, ये भी एक यूएन का ही एक विंग होता है, United Nation International Children Emergency Fund या फिर United Nation Educational Fund, United Nation International Children Emergency Foundation, United Nation Children Education Fund. It is, हालांकि ये इसका फुल फॉर्म है, लेकिन आज के टाइम पे इमरजेंसी वर्ड इसमें नहीं यूज करते हैं, ये ड्रॉप कर दिया गया है, ठीक है। फिर इनमें से कौन सा ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है जिसका इंडिया एक फाउंडिंग मेंबर है? तो इंडिया जो फाउंडिंग मेंबर है ये ब्रिक्स का फाउंडिंग मेंबर है, ठीक है।
मतलब जब वो ब्रिक्स बन रहा था तो भारत भी वहां पर था। हेडक्वार्टर्स डब्ल्यूएचओ के कहां पर है? हेडक्वार्टर्स डब्ल्यूएचओ के हैं जेनीवा, स्विट्जरलैंड में इसके हेडक्वार्टर्स होते हैं। 55th इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल कहां हो रहा है? It is happening in Goa. That's it guys, that's it for the day. उम्मीद करते हैं आपको सारे Current Affairs बढ़िया से आपको क्लियर हो गए होंगे, एकदम अच्छे से, मस्त तरीके से, कोई डाउट नहीं किसी प्रकार का, राइट। चलिए बढ़िया है। और ध्यान रखिएगा कल ये दिवाली ऑफर्स जो है ये भी आ चुके हैं। दीज आर दिवाली ऑफर्स, ये महापैक पे है। महापैक के तो बहुत ही बहुत ही गजब ऑफर्स हैं। जो 15 मंथ का महापैक 6000 का होता था, ये 2600 का है। और सबसे गजब तो ये है प्रिंटेड बुक्स वाला 27 मंथ महापैक्स जो 15000 का था, ये 4499 यानी 4500 में सारी नौ की नौ किताबें और साथ ही साथ आपका पूरा दो साल का सब्सक्रिप्शन भी। अभी डबल वैलिडिटी ऑफर चल रहा है, डबल वैलिडिटी का ऑफर है इस समय, और साथ में एक महीना और एक्स्ट्रा फ्री। एंड महापैक जो भी लर्नर्स ले रहे हैं उनको फिफ्थ ऑफ नवंबर पे एक लकी ड्रॉ होगा, जो दस लकी मेंबर्स होंगे उनको फ्री हो जाएगा, उनका फुल फी रिफंड हो जाएगी। दस लकी मेंबर्स जो महापैक इस पीरियड में जो एनरोल करेंगे। तो एक बड़ी इंटरेस्टिंग सी चीज है ये, एक बड़ी, ठीक है जी। और बाकी जो बैचेस हैं उनके भी प्राइसेस हेवीली स्लैश हो चुके हैं, तो आप जो भी इनमें से एनरोल करना चाहते हैं आप एनरोल कर सकते हैं, ठीक। ये सारी चीजें आप लैब की ऑफिशियल वेबसाइट lab डॉट लाइव और लैब की जो ऐप है दोनों पे ही आप अवेल कर सकते हैं, ठीक है जी। चलिए तो बढ़िया से करिए। ये देखिए दिवाली गिफ्ट है, दस लकी विनर्स को मिलेंगे। ये एकदम आ, ये लकी ड्रॉ निकाला जाएगा और जो भी इस लकी ड्रॉ में आया उसको फ्री हो जाएगा पूरा महापैक, ठीक। तो this is the lucky draw और आ, ये सारी चीजें आपको कहां पर लैब की ऐप पर मिल जाएगी और वेबसाइट पे भी, ठीक। चलिए thank you, bye bye, take care, all the best, bye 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 bye, thank you.